दोस्तों, अगर आप भी अपने ईएसआई अकाउंट में nominee डिटेल को ऐड करना चाहते हैं तो किस तरह से आप अपने मोबाइल से खुद से nominee detail add कर सकते हैं ईएसआई अकाउंट में, इस वीडियो के अंदर बताया गया है। अगर थोड़ा सा भी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके जरूर जाना। इसी के साथ वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ईएसआई अकाउंट में nominee डिटेल को ऐड करने के लिए सबसे पहले आपको गूगल सर्च बार में टाइप करना है W W W E S I C G O V dot in. जैसे दोस्तों आप W W W E S I G O V dot in लिख कर सर्च करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह की वेबसाइट आ जाएगी। यहाँ पर दोस्तों आप सभी को इंश्योरेंस पर्सन पर क्लिक करना है। जैसे दोस्तों आप इंश्योरेंस पर्सन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर दोस्तों आप सभी के सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन आएगा, लॉगिन करने के लिए बोलेगा। तो यहाँ पर पहले आप सभी को इंश्योरेंस पर्सन पर टिक लगा लेना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपना यूजर नेम, पासवर्ड डालना है और कैप्चा कोड डालने के बाद में लॉगिन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लॉगिन पर क्लिक करेंगे तो आप ईएसआई अकाउंट में लॉगिन हो जाएंगे। ईएसआई अकाउंट में लॉगिन करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर आप सभी की सारी डिटेल दिखाई देगी। उसके बाद नीचे आप सभी को कई सारे ऑप्शन भी देखने को मिलेंगे। अब यहाँ पर सबसे नीचे आप सभी को एक ऑप्शन देखने को मिलेगा अपडेट पर्टिकुलर। आप सभी को क्या करना है, अपडेट पर्टिकुलर पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से दोस्तों आप सभी को एम्प्लॉयर कोड को सेलेक्ट कर लेना है। ऑलरेडी दोस्तों यहाँ पर एम्प्लॉयर कोड सेलेक्ट होगा और नीचे आप सभी को कई सारे ऑप्शन भी देखने को मिल रहे होंगे, जैसे कि दोस्तों personal detail, dispensary detail, address detail, nominee detail. यहाँ पर दोस्तों फैमिली डिटेल और बैंक डिटेल भी दिखाई दे रहा है। हमें क्या करना है दोस्तों, हमें nominee डिटेल को ऐड करना है। तो उसके लिए दोस्तों हमें nominee डिटेल पर टिक लगा कर रखना होगा। इस तरह से दोस्तों आपको भी nominee डिटेल पर टिक लगाना है। उसके बाद दोस्तों आप सभी के सामने कुछ इस तरह से ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पर दोस्तों आप सभी से पूछा जा रहा है nominee का क्या नाम है। यहाँ पर दोस्तों फर्स्ट टाइम में देख सकते हैं नाम का ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर दोस्तों आप सभी को nominee का नाम यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर साइड में आप सभी से पूछा जा रहा है रिलेशनशिप, आप जिसको nominee बना रहे हैं उनसे आपका रिलेशन क्या है, यानी कि दोस्तों आप सभी का माता है या फिर पिता है या फादर है या फिर वाइफ है या फिर बहन है या फिर भाई है, जो भी कुछ आप सभी का रिलेशन है उसे दोस्तों आप सभी को यहाँ पर ऐड कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप सभी को साइड में देखने को मिलता है nominee एड्रेस। आपको क्या करना है दोस्तों, nominee का एड्रेस पूरा पूरा आपको यहाँ पर डाल देना है। nominee कौन से गांव में रहता है, nominee कौन से मकान में रहता है, nominee का मकान नंबर क्या है, सारा एड्रेस दोस्तों आप सभी को यहाँ पर डाल देना है। और यहाँ पर दोस्तों साइड में आप सभी को nominee का स्टेट डालना है, उसके बाद nominee का डिस्ट्रिक्ट डालना है, उसके बाद nominee जहाँ पर रहती है उस एरिया का पिन कोड भी आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आप सभी को nominee का मोबाइल नंबर डाल देना है। आप सभी यहाँ पर nominee का मोबाइल नंबर डाल सकते हैं, यहाँ पर भी nominee का मोबाइल नंबर डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि nominee आपके साथ में रहता है या फिर नहीं रहता है। जिसको भी दोस्तों आप nominee बनाए हो अगर वो साथ में रहता है तो आपको एस कर देना है, अगर साथ में नहीं रहता तो आपको नो पर टिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आप सभी से पूछा जा रहा है कि nominee का क्या प्रूफ आप अपलोड करोगे, यानी कि nominee का क्या प्रूफ आप देना चाहते हो। तो यहाँ पर दोस्तों प्लीज़ सेलेक्ट पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से दोस्तों आप सभी को आधार को सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर चूज फाइल पर क्लिक करना है और दोस्तों आप सभी को nominee का आधार कार्ड यहाँ पर अपलोड कर देना है। ध्यान दें दोस्तों, जो आप nominee का आधार कार्ड अपलोड कर रहे हैं वो दोस्तों पीडीएफ होना चाहिए, जेपीजी होना चाहिए और उसकी साइज़ 200 केबी से कम होना चाहिए। यहाँ पर दोस्तों nominee का आधार कार्ड यहाँ पर भी अपलोड कर सकते हैं या फिर दोस्तों यहाँ पर भी nominee का आधार कार्ड अपलोड कर सकते हैं। इन दोनों में कहीं पर भी दोस्तों आप सभी को nominee का आधार कार्ड अपलोड कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप सभी को क्या करना है, यहाँ पर दोस्तों आप सभी को टिक करना है। टिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ पर नीचे आप सभी को update पर क्लिक कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप update पर क्लिक करेंगे तो आप सभी का सक्सेसफुली nominee नेम add हो जाएगा। जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर वीडियो में देख सकते हैं, यहाँ पर दोस्तों रेफरेंस नंबर इस तरह से आपको मिल जाएगा। यानी कि दोस्तों nominee नेम add करने के लिए आपकी रिक्वेस्ट हो चुकी है, आपको रेफरेंस नंबर मिल चुका है। तो इस तरह से दोस्तों आप भी अपने ESI अकाउंट में nominee नेम को add कर सकते हो। दोस्तों nominee आप किसी को भी बना सकते हो, मदर को बना सकते हो, फादर को बना सकते हो, या फिर जो बहन को बना सकते हो, भाई को बना सकते हो, बेटी को बना सकते हो, बेटे को बना सकते हो। nominee नेम आप सभी किसी को भी बना सकते हो। तो इस तरह से दोस्तों आप सभी को nominee नेम add करना है और nominee नेम का प्रूफ भी आप सभी को यहाँ पर अपलोड कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप सभी की रिक्वेस्ट सीधा ESI ऑफिस में पहुँचेगी। अगर दोस्तों सारी डिटेल nominee नेम का सही होगा तो दोस्तों आप सभी का यहाँ पर nominee नेम add हो जाएगा। अगर दोस्तों ESI अकाउंट में nominee नेम add करने में कोई प्रॉब्लम हो रही है, कोई दिक्कत हो रही है तो कॉमेंट करके ज़रूर पूछना, आप सभी को रिप्लाई ज़रूर मिलेगा। इसी के साथ इस वीडियो को समाप्त करना चाहता हूँ। मेरे हिसाब से आप सभी ने सीख लिया होगा किस तरह से nominee नेम ESI अकाउंट में add किया जाता है। तो बस मिलते हैं अगली नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ध्यान रखो। नमस्कार, गुड बाय, जय हिंद।